पिंजौर क्षेत्र की DLF कालोनी में दर्जनों परिवारों ने भाजपा पार्टी ज्वाइन की। पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री रतनलाल कटारिया के नेतृत्व में हुई कार्रवाई। पिंजौर क्षेत्र में DLF कालोनी के दर्जनों परिवारों ने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार की जनहित व राष्ट्रवादी नीतियों तथा हरियाणा की मनोहर सरकार की लोक कल्याणकारी नीतियों से प्रभावित होकर शुक्रवार को भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता विधिवत रूप से ग्रहण की। अंबाला सांसद व पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री रतनलाल कटारिया ने पूर्व विधायक लतिका शर्मा, जिला पंचकूला के अध्यक्ष अजय शर्मा व मंडल अध्यक्ष नराताराम की उपस्थिति में दर्जनों परिवार के लोगों को भाजपा का पटका पहनाकर विधिवत रूप से भारतीय जनता पार्टी के परिवारों में सम्मिलित किया गया। DLF कालोनी में पिछले कई दिनों से स्थानीय निवासियों ने भाजपा की स्थानीय नेत्री वंदना जिंदल के माध्यम से संगीता बैंसला के साथ पूर्व विधायक लतिका शर्मा से संपर्क कर भाजपा परिवार में शामिल होने की इच्छा जताई थी, जिसके कारण आज सभी ने भाजपा पार्टी ज्वाइन की है। ज्वाइनिंग के कार्यक्रम में बोलते हुए अंबाला सांसद रतनलाल कटारिया ने सबका भाजपा परिवार में स्वागत किया और साथ ही उन्हें विश्वास दिलाया कि भारतीय जनता पार्टी एक परिवार की तरह अपने प्रत्येक सदस्य को मान सम्मान देती है और हर सुख दुख में साथी बनकर चलती है और इन्हीं संस्कारों के कारण आज भारतीय जनता पार्टी के परिवार के सदस्यों की संख्या 11 करोड़ से भी ऊपर पहुंच चुकी है। वहीं कालका हलके की पूर्व विधायक लतिका शर्मा ने भाजपा के नव सदस्यों को भाजपा परिवार में स्वागत करते हुए कहा कि भाजपा केवल राजनीतिक पार्टी न होकर आज के समय में देश के लगभग हर परिवार की समाज सेवा की संस्था भी बन चुकी है। पूर्व विधायक ने कहा कि आज DLF में मुख्य रूप से मां भारती की सेवा में अपना जीवन लगा चुके सेवानिवृत्त सैनिक या उनके बच्चे जो आज भी सेना में कार्यरत हैं, ऐसे परिवार भाजपा में सम्मिलित हुए हैं और इस गौरवपूर्ण क्षण का साक्षी बनना मेरे लिए बहुत ही सौभाग्यपूर्ण है। इधर भाजपा जिला पंचकुला के अध्यक्ष अजय शर्मा ने कहा कि भाजपा जिला पंचकुला के मुखिया होने के नाते सभी परिवार के नव सदस्यों का हार्दिक अभिनंदन करते हुए उन्हें विश्वास दिलाया कि भाजपा हर सुख दुख में सदैव उनके साथ रहेगी। इस मौके पर यहां संगीता ने अपने साथियों सहित भाजपा की सदस्यता ग्रहण की। DLF निवासी संगीता बैंसला, सुधीर कुमार, संतोष कुमार मास्टर जी, ललित गोयल, ज्योति वेद प्रकाश गोयल, अनिता रानी गोयल, अमृता सुभाष कुमार, राधा रानी, रीमा ढींगरा, करमवीर मलिक, अमिता सुजाता अग्रवाल, रामफल सिंह, दर्शना राजकुमार गुजर, शारदा बसी, रेणु आहूजा, हितेश बाली, नीरव सिंह, सुमित सिंह बहुत से समर्थकों को भाजपा का पटका पहनाकर भाजपा की सदस्यता ग्रहण करवाई।